Hello guys, Stock Market News 4 Earn में आप सभी का स्वागत है। आज है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई। बात करेंगे ICICI Bank के क्वार्टर फर्स्ट जून के नतीजों के बारे में। चूंकि इनके नतीजे आज की तारीख में आए हैं, यहाँ पर देखेंगे कि प्राइस में किस तरीके की हलचल हो सकती है, यानी कि यहाँ पर टारगेट को जानने की कोशिश करेंगे। वहीं बात करते हैं इनके नतीजे कैसे देखने के लिए मिल रहे हैं। चूंकि यहाँ पर इनके क्वार्टर फर्स्ट के नतीजों में जो नेट प्रॉफिट देखने के लिए मिल रहा है उसमें छत्तीस प्रतिशत की वृद्धि है। फिगर्स में तकरीबन two thousand five hundred ninety nine crore के लगभग आपको मुनाफा देखने के लिए मिलेगा। जिस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए वो ये कि यहाँ पर देखिएगा इस सबके बीच जहाँ पे कोविड नाइन्टीन चल रहा था, जहाँ पर बैंक्स देखिएगा जूझ रहे थे, तो वहाँ पर देखिएगा मुनाफा कैसे दिखा पाया ICICI Bank, क्या इस मुनाफे का कोई पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा या नहीं, तो इस चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि लास्ट क्वार्टर में तकरीबन उन्नीस सौ आठ करोड़ के लगभग मुनाफा था, जो कि देखिएगा अब आपको तकरीबन यहाँ पर देखिएगा पच्चीस सौ निन्यानवे करोड़ के लगभग देखने के लिए मिल रहा है। तो क्या ऐसा पॉसिबल है? तो यहाँ पर देखिएगा हुआ क्या है, चूंकि ICICI Bank ने अपने स्टेक सेल किए हैं, यानी कि three point nine six percent के लगभग स्टेक सेल किए गए हैं लॉम्बार्ड में, जो कि बाईस सौ पच्चीस करोड़ के लगभग हैं, और वन पॉइंट फाइव परसेंट स्टेक्स बेचे हैं प्रूडेंशियल लाइफ में, जो कि आठ सौ चालीस करोड़ के लगभग हैं। तो यानी कि अब आप समझ पाएंगे कि प्रॉफिट कहां से आया है। चूंकि यहां पर स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट्स की अगर बात करी जाए, यानी कि जो इनका नेट गेन है इन स्टेक्स को बेचकर, वो देखिएगा आपको तकरीबन three thousand thirty six point twenty nine crore के लगभग देखने के लिए मिलेगा। वहीं पर देखिएगा अगर इनके कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स की बात करी जाए तो ये सत्ताईस सौ पंद्रह करोड़ के लगभग आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यानी कि यहां पर ये जो मुनाफा है ये इनके स्टेक सेल के कारण है। तो मुझे नहीं लगता मार्केट इनको कोई ज़्यादा रेस्पेक्ट करने वाला है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते इनकी भी देखिएगा lower credit demand, fee income में डिक्लाइन और लोअर बोरोइंग के कारण ये सारी चीज़ें देखने के लिए मिली हैं। यानी कि इनके ऊपर भी उतना इंपैक्ट पड़ा है, जिसके चलते इन्होंने फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी करोड़ की प्रोविजनिंग करी है और ये एडिशनल प्रोविजनिंग है। तो मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा इनको कोई इंप्रेसिव मूवमेंट देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर देखिएगा जो नेट एनपीए रहा है वो अभी भी घट रहा है, यानी कि जो कि अच्छी बात है, एसेट क्वालिटी सुधर रही है। तकरीबन one point four one percent के लगभग मार्च क्वार्टर में था, जो कि अब वन पॉइंट टू थ्री परसेंट के लगभग जून क्वार्टर में देखने के लिए मिल रहा है। तो ये एक चीज़ है जो कि पॉजिटिव है। वहीं इनकी जो नेट इंटरेस्ट इनकम है वो तकरीबन बीस प्रतिशत के लगभग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ी है, यानी कि nine thousand two hundred seventy eight crore के लगभग इनकी नेट इंटरेस्ट इनकम है। तो ये सारी चीज़ें जो अपने आप में काफ़ी पॉजिटिव हैं। हालांकि यहाँ पर अब चलते हैं और मेन चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर तकरीबन यहाँ पर आपको फाइव करोड़ ट्वेंटी नाइन लाख से लगभग क्वांटिटी ट्रेड होती हुई दिखाई पड़ी।
यहाँ पर तकरीबन वन करोड़ फिफ्टी फोर लाख से ज़्यादा क्वांटिटी आपको डिलीवर होती हुई दिखाई पड़ रही है, यानी कि उनतीस प्रतिशत से ज़्यादा क्वांटिटी आपको यहाँ पर डिलीवर होती हुई दिखाई पड़ रही है। तेरह हज़ार से ज़्यादा क्वांटिटी अभी भी बाइंग में लगी हुई है। तो यहाँ पर देखिएगा सिचुएशन क्या है। सिचुएशन ये है कि गिरावट देखने के लिए मिली थी, जो कि प्रीवियस क्लोजिंग थी 392 के लगभग, और यहाँ पर हमारी क्लोजिंग हुई है 381 के ऊपर। अब यहाँ पर हमारी ऑप्शन चैन क्या कहती है, जरा उसको पहले देख लेते हैं। तो देखिएगा ऑप्शन चैन में जिस चीज़ को आपको नोटिस करना चाहिए वो ये कि यहाँ पर 25 लाख से ज़्यादा का आपको देखिएगा यहाँ पर कॉल साइड पर बिल्डअप देखने के लिए मिलेगा, जहाँ पर ऑलरेडी 46 लाख से ज़्यादा का ओपन इंटरेस्ट क्रिएट है, यानी कि रेजिस्टेंस बनाने की कोशिश करी गई है 380 पर। तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर हमें तेजी के बारे में थोड़ा कम ही सोचना चाहिए। कारण क्या है? देखिए कारण ये है कि यहाँ पर अगर आप टेक्निकल चार्ट पर चलते हैं तो यहाँ पर सिचुएशन ये है कि एक चैनल के अंदर अभी काम कर रहा है, क्योंकि देखिए ये अपने देखिएगा रेजिस्टेंस के पास गया एक चैनल में, फिर नीचे की तरफ आया, इसने सपोर्ट लिया जो कि सपोर्ट इसका यहाँ पर था, इस जगह पर देखिएगा एक सपोर्ट मौजूद था और आप देख सकते हैं कि इसको यहाँ सपोर्ट मिला। फर्दर देखिएगा ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था, फिर से देखिएगा जो एक रेजिस्टेंस था ऊपर की तरफ यहाँ पर देखिएगा इस जगह पे जो रेजिस्टेंस है इसने फिर से देखिएगा पहले यहाँ पर इसको फेस किया, फर्दर देखिएगा दोबारा भी इसको यहीं रेजिस्टेंस देखने के लिए मिला और उसके बाद देखिएगा इसने फिर सपोर्ट लिया और बड़ा सपोर्ट इसने तब लिया जब यहाँ पर एक रेजिस्टेंस देखने के लिए मिला इस जगह पर, यानी कि तकरीबन 342 के लगभग, यानी कि यहाँ पर एक सपोर्ट है अब। और उसके बाद देखिएगा फर्दर इसने ऊपर जाने की कोशिश की, फिर इसको रेजिस्टेंस मिला बिल्कुल सेम जगह पे, यानी कि कितना मजबूत रेजिस्टेंस था। हालांकि इसने फिर से सपोर्ट लिया थ्री थ्री फोर्टी टू के लगभग, और अब आप देख सकते हैं कि फिर से इसने अपने रेजिस्टेंस को यहाँ पर तोड़ा जो कि 372 के लगभग था और ऊपर गया और यहाँ पर देखिएगा तकरीबन 392 के लगभग यहाँ पर इसने एक नया रेजिस्टेंस खोज लिया जो कि हमको पहले भी यहाँ पर देखने के लिए मिला था। तो अब आप सारी सिचुएशन समझ पा रहे होंगे कि रेजिस्टेंस कहाँ कहाँ रहे हैं और सपोर्ट कहाँ कहाँ है। तो अगर देखिएगा यहाँ पर अभी चूंकि ये फिर से अपने सपोर्ट के पास आ चुका है जो कि पहले इसका रेजिस्टेंस था, यानी कि 372 इसका अब एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। अगर ये टूटता है तो डेफिनेटली फिर ये नीचे जाएगा और तब आपको ये काफ़ी नीचे आते हुए दिखाई पड़ सकता है, यानी कि तकरीबन तकरीबन हमको यहाँ पर 355 के लगभग लेवल्स दिखाई पड़ सकते हैं। बहरहाल अगर मार्केट इसको रेस्पेक्ट करता है इसके नतीजों को, तो आप इस चीज़ को मान के चलिए कि क्या वो जगह है जहां पर निकलने के बाद यहां पर आप खरीद सकते हैं। तो देखिएगा 395.20 के ऊपर अगर हमारी कैंडल क्लोज होती है तो देखिएगा ये अगर हम इसके ऊपर क्लोज होते हैं तो डेफिनेटली ये ऊपर जा सकता है और तब हमको एक अच्छे टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। पहला टारगेट तकरीबन दो सौ चौबीस रुपये के लगभग हो सकता है और उसके बाद देखिएगा दूसरा जो टारगेट होगा वो तकरीबन तकरीबन अगर हम बात करें तो 448 के लगभग हमको देखने के लिए मिल सकता है। तो इन सब चीज़ों को आपको यहाँ समझना चाहिए और उसी हिसाब से अपने लिए पोजीशन बनानी चाहिए। यानी कि सिचुएशन ये है कि यहाँ पर जिस तरीके का बिल्डअप है उसे देखने से लग रहा है कि ये 372 को तोड़ सकता है और नीचे आ सकता है। और हालांकि ये जिस तरीके के चैनल में काम कर रहा है वो कहीं ना कहीं देखेगा अप ट्रेंड में काम कर रहा है, इसलिए पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि ये ऊपर की तरफ जा सकता है। यानी कि 424 के लगभग जाना, ये ऐसा लगता है कि जा सकता है वहाँ तक। तो अभी देखिए इसके जो नतीजे आए हैं डेफिनेटली वो देखने में पॉजिटिव हैं। अब यहाँ पर किस तरीके से इसको प्ले किया जाता है ये देखने वाली बात होगी। आपको बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि 372 को अगर यहाँ पर ये तोड़ेगा तो डेफिनेटली फिर ये बड़ी गिरावट दिखाएगा तकरीबन 355 के लगभग। और हालांकि इसका जो सपोर्ट है नीचे वो 342 के लगभग है, तो यहाँ पर हो सकता है ये चैनल से भी नीचे निकल आए। हालांकि आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इसमें काम कर रहा है और कहाँ कहाँ पर इसका सपोर्ट है, तो उस चीज़ को हम देख सर-, देख रहे हैं। नीचे मैंने एक ट्रेंड लाइन दी है जो कि एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन का काम कर रही है, जिस चीज़ को आप यहाँ समझ सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को समझकर आप यहाँ काम करिएगा, अदरवाइज आपको यहाँ पर नुकसान हो सकता है। वीकली चार्ट पर भी अगर हम देखते हैं तो सिचुएशन बिल्कुल सिमिलर है। ये देखिए किस तरीके से ऊपर गया, फर्दर देखिएगा नीचे की तरफ आया अपने चैनल में और ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई पड़ रहा है। और हालांकि ऐसा देखने से लगता है कि 424 के लगभग यहाँ पर ये जाता हुआ दिखाई पड़ सकता है। उसका कारण है कि लास्ट कुछ दिनों में जिस तरीके का वॉल्यूम क्रिएट हुआ है तो यहाँ पर एक तेजी देखने के लिए मिल सकती है। तो सिचुएशन आप समझ चुके होंगे किस तरीके की सिचुएशन है, वो मैंने आपको बता दी है। यहाँ पर सपोर्ट क्या है, रेजिस्टेंस क्या है, वो मैंने आपको पूरा दिखा दिया है, आप उस चीज़ को यहाँ पर देख सकते हैं। तो अभी ये अपने सपोर्ट के पास है जो कि 372 के लगभग है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जिस तरीके के पॉजिटिव रिजल्ट हैं, हो सकता है कि यहाँ पर ये 424 के लगभग ये ड्राइव करता हुआ दिखाई पड़े आपको ऊपर चैनल में। फर्दर यहाँ पर रेजिस्टेंस इसको देखने के लिए मिल सकता है और फिर देखिएगा ये नीचे जा सकता है। तो उसी तरीके से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हर तरीके से सपोर्ट बनाया, रेजिस्टेंस बनाया, फिर सपोर्ट बनाया और सपोर्ट को यूज़ करके आप इस चीज़ को देख पाएंगे कि हमेशा जो भी इसने सपोर्ट बनाया है उसको फर्दर अभी तक ब्रेक नहीं किया। तो ये पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है कि ये ऊपर ही जाएगा और अभी भी देखने से ऐसे ही लग रहा है कि ये ऊपर ही जाना चाहिए। बहरहाल आप रिस्क तभी लीजिएगा जब ये तकरीबन 395.20 के ऊपर डे पर, यानी कि वन डे की कैंडल इसके ऊपर क्लोज होती है। हालांकि ऐसा नहीं कि इंट्राडे में निकलता तो आप वहां पर प्ले करने बैठ जाएं। तो इस सिचुएशन को आप समझिए, यहाँ पर जो एक रेजिस्टेंस है इस जगह पर वो देखिएगा 395.20 के लगभग है, उसको ये निकालता है तो डेफिनेटली ये फिर ऊपर जाएगा और टारगेट इसका टू, अ, फोर ट्वेंटी फोर के लगभग रहेगा। तो ये सिचुएशन है ICICI Bank की, उसको समझ के आप यहाँ पर इसको प्ले कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसका मैं वीडियो कहीं पे खत्म करता हूँ, आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेटिव अच्छा तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू।